इस वीडियो में आप लोग 15 रेंडम फैक्ट जानने वाले उस्ट ले लेती है सेम टू सेम सन का भी कुछ ऐसा ही सीन है यानि की सन एवरेजली 27 डेज ले लेता है अपना एक रोटेशन कम्प्लीट करने के लिए फैक्ट नमर 14 दोस्तो एक वेक्ती पूरे जीवन यापन यानि की पूरे लाइफ टाइम में एवरेजली 11 करोड स्पेंड कर देता है जो की लिटरली इंसेन है फैक्ट नमर 13 दोस्तो लियोनाडो दविंची को 12 लग गए थे मोना लीसा की लिप्स को ड्रॉ करने के लिए फैक प्राइब को बता है कोख्रोज का फेवरिट फूड कौन सा होता है तो उसका एंसर है गोंद यानिकि ग्ल्यूँब फैक्ट नमर 10 जीरो एक ऐसा नमबर होता है जिसको रोमन नुमेरल में रिप्रेजर्ट नहीं कर सकते यापक्त बता है इसी कौन सी कंट्री है जिसकी सबस नहीं आया है तो उसका एंसर है फ्लोरीडा एंड नौर्थ डकोटा नमर सेवन क्या पता है जब आप लोग दो वर्ज के यानि कि आपकी जब एज टू थी तब आप लोग 300 से जादा वर्ड को लें कर लेते थे अब इसका लॉजिक तोड़े सा वियर्ड है कि स्टडी में पा ड्रीम की बात ने कर रहा है यूट्यूवर की बात नी कर रहा है मैं दूसरे ड्रीम की बात कर रहा हूं कि सपने की बात कर रहा हूं तो इस फैक्ट ही है कि जब आप लोग ड्रीम में होते हो तब आप लोग पैरलाइज हो जाते हो Fact number 5 क्या आपको पता है जिनकी आखे नहीं होती यानि कि जो blind people होते हैं वो बातों को जल्दी understand कर लेते हैं जिनकी आखे होती हैं उससे पहले यानि कि simple language में blind people understand spoken words quicker than sighted people Fact number 4 दोस्तों आपको ये तो पता अगर जो मिट्टी के अंदर जो water present होता है उसे हम underground water कहते हैं ना और जो earth के upper level में जो water present होता है उसे हम water table कहते हैं यानि कि अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा तो आप ये image देखे समझ सकते हो Fact number 3 क्या आपको पता है वर्ल्ड का hottest place कौन सा है तो वो है डेलोलेल एथोपिया और उसका average temperature 45 degree celsius से लेकर 55 degree celsius तक है Fact number 2 क्या आपको पता है जिनको लोग गांदी जी के तीन बंदर कहते हैं उनके name भी थे और उनके name कुछ इस प्रकार थे सबसे पहले जो बोलताथा कि बुरा मत देखो उसका नाम था Mizaru एंड जो दूसरा बंदर था जो बोलता था बुरा मत शुनो उसका नाम था Mika Zaru जो तीसरा बंदर था जो की बोलताथा कि बुरा मत बोलो Fact number 1 एक ऐसी rare condition होती है जिसके अंदर आप लोग अगर सोते हो तो आप लोग को Lloyd Noises सुनाई देती है और वो बहुत ही जादा rare cases में होता है दोस्तों इसके अंदर होता ही है कि जो इसके affected होता है यानि कि जिसको exploding head syndrome होता है यानि कि भले ही आपको loud noises सुनाई ना देते हो लेकिन फिर भी इस व्यक्ति को सुनाई देगा जो affected people है और बार बार उड़ते रहेगा मतलब यह बहुत ही जादा rare case है और यह बहुत ही जादा rare syndrome है और हाँ वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को like कर देना और चैनल को भी subscribe कर देना अगर आँ नहीं हो तो goodbye